कानपुर में भी पुलिस भर्ती परीक्षा हुई है और परीक्षा के मद्देनजर पुलिस और प्रशासन मुस्तैद नजर आया है। कानपुर में सभी परीक्षा केंद्रों में प्रशासन और पुलिस ने पुख्ता इंतजाम रखे और इन इंतजामात को लेकर डीसीपी श्रवण कुमार ने Network10 के संवाददाता से बातचीत की है, सुनिए।
उत्तर प्रदेश में यूपी पुलिस की परीक्षा आज से शुरू हो गई है। दो पारियों में परीक्षा कराई जा रही है। इसी पर हमारे साथ बात करने के लिए डीसीपी श्रवण कुमार जी हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि पूर्वी जोन में कितने परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं और किस तरीके से पुलिस मॉनिटरिंग कर रही है। सर, यूपी पुलिस की परीक्षाएँ आज से चालू हो गई हैं, दो पारियों में परीक्षाएँ, किस तरीके से Kanpur commissionerate police alert mode पे है और क्या-क्या सुरक्षा की गई है और पूर्वी जोन में कितने केंद्र बनाए गए हैं?
देखिए, हमारे यहाँ कुल तेईस परीक्षा केंद्र हैं और हम लोग सुबह साढ़े सात बजे ही निकले हैं और पूरा मैंने कई सेंटरों का डीएवी का, कोतवाली में, मूलगंज में, सभी सेंटरों पे हम लोग गए लगभग लगभग। और दस बजे से एग्जाम था और साढ़े आठ बजे से एंट्री स्टार्ट हो गई थी। काफ़ी लड़के अपने बायोमेट्रिक से अंदर जा रहे थे परीक्षाओं के लिए, काफ़ी लड़के आए हुए हैं। हमारे यहाँ जो सबसे अच्छी व्यवस्था ये है कि हम सभी लोग, चाहे सब इंस्पेक्टर हो, इंस्पेक्टर हो, चौकी प्रभारी हो, सभी लोग फील्ड में थे और सीपी सर ने कल शाम को मीटिंग भी किया था और सभी को निर्देशित भी किया था। तो सीपी सर के निर्देश में हम लोग सभी लोग निकले थे और अभी तक जो पहली फर्स्ट मीटिंग की जो परीक्षा है वो हो गई है। अब लड़के स्टेशन पे जा रहे हैं और अच्छी बात यह है कि हमारे यहाँ बस अड्डा भी है और जो मेन कानपुर सेंट्रल है, कैंट एरिया, उधर आपका घंटाघर का एरिया, तो लड़के भी वहाँ से जा रहे हैं। हम लोग सभी पे मॉनिटर कर रहे हैं, रेलवे के अधिकारियों से टच में हैं। क्योंकि ये परीक्षा दो दिन होनी है, चार शिफ्ट में होनी है, तो एक अच्छा खासा मोमेंट है यहाँ पे बच्चों का आने का और जाने का। तो अब जो सेकेंड शिफ्ट के लड़के हैं वो अपने सेंटरों पे जा रहे हैं, जो फर्स्ट शिफ्ट के लड़के हैं वो अपने स्टेशन पे जा रहे हैं। तो हम लोग बड़ा वॉचफुल हैं और हम लोगों का प्रयास ये है कि हर चीज़ व्यवस्थित हो, सिस्टमेटिक हो और पुलिस के सभी लोग मोबाइल हैं।
ये थे हमारे साथ डीसीपी पूर्वी, जिन्होंने बताया कि बच्चे परीक्षा फर्स्ट पारी वाली दे के निकल चुके हैं, जो सेकंड पारी है उन, उस, उनके बच्चे जो है विद्यार्थी परीक्षा देने आ रहे हैं और पुलिस पूरी तरह से, से मूवमेंट कर रही है, सीसीटीवी कैमरों से नजर भी रखी जा रही है। अपने सहयोगी तासिफ के साथ दीपक सिंह, Network10 कानपुर।